अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ दो तरह की चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी। एक Hare Dhaniye Or Pudine Ki Chutney और दूसरी इमली की बिल्कुल खट्टी मीठी सी चटनी। इसे आप चाट, दही बल्ले, बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम लोग इसे बनाना। सबसे पहले हम लोग हरी चटनी बनाएंगे, जिसके लिए हम लोग 1 हैंडफुल हरी धनिया लेंगे, उतना ही हम लोगों को पुदीना भी लेना है। उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा कटा हुआ 1 इंच अदरक डालेंगे, 3 से 4 हम लोग इसमें लहसुन की कलियां डालेंगे। अब 2 चम्मच रोस्टेड चना दाल लेंगे। आप बस चना दाल को रोस्ट कर लें और इसे इस्तेमाल कर लें। अब इसमें हम लोग हाफ़ लेमन स्क्वीज़ कर देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे, थोड़ा सा हम लोग इसमें नमक भी ऐड कर देंगे। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा भुना ज़ीरा का पाउडर डालेंगे। अब ज़ीरे को थोड़ा सा भून लें, थोड़ा सा Chaat Masala भी इसमें डालेंगे और 2-3 चम्मच पानी डालकर इसे हम लोग को ब्लेंड कर लेना है। लीजिए, ये ब्लेंड हो चुकी है, हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। तो इसे हम लोग किसी भी छोटी सी कटोरी में निकाल लेंगे। तो चलिए अब हम लोग खट्टी मीठी Imli Ki Chutney बनाना स्टार्ट करते हैं। Imli Ki Chutney बनाने के लिए 1 कप इमली का पल्प लेंगे। बस इमली को आधे घंटे के लिए पानी में सोक करना है। उसके बाद हम लोग इसका सीड्स वगैरह सारा को रिमूव कर देंगे और इसे हम लोग स्ट्रेन करके ले लेंगे। इसे हम लोग 1 कप डालेंगे। अब मैं यहाँ पर 1/4 कप चीनी ले रही हूँ। आप चाहे तो गुड़ भी ले सकते हैं, मगर मार्केट में जो चटनी मिलती है उसमें चीनी रहता है, तो मैं यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम लोगों को इसे मिक्स करना है और जब इसमें एक बॉल आ जाए तो हम लोग इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा भुना ज़ीरा का पाउडर डालेंगे। आप ज़ीरे को भून कर इस्तेमाल करें। उसके बाद थोड़ा सा हम लोग इसमें Chaat Masala डालेंगे। अब हम लोग इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। देखिए हमारी जो चटनी है वो गाढ़ी हो चुकी है। इसे हम लोग चेक करेंगे। देखिए स्पैचुला पे जब हम लोग इसे लगाए तो अच्छी तरीके से कोट हो जा रही है स्पैचुला पे। इसके मतलब हमारी जो चटनी वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम लोग इसे निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी इमली की खट्टी मीठी चटनी भी बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी चाट, दही बल्ले, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मैं उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो मैं आप लोग से अगले वीडियो में मिलूँगी। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।